स्केर क्रूव मेरे पापा के पास बहुत पैसा है वो तो फसल पड़ी होने के बाद ही पता चलेगा बच्चे अच्छा दो ओके बच्चो All the best, take care सबसे पहले मैं खेतों में पानी डालूँगा मेरी फसल सबसे अच्छी होगी यह क्या जादू हो रहा है वीर, वीर का हो तम वीर वीर, तुमने कुछ जादू किया है देखो, पानी की धार हर बार तुम्हारे खेतों में जारी है बंटी शाय तुम्हे कोई गलत सामी हुई है ओके बाई, टेक है मेरे साथ ऐसा क्यू होता है वीर, फसल को कोई और दूसरे बंचियों से बचाने के लिए ये स्केर क्रो लगाया जाता है खेर छोड़ो, तुम्हे तो पता भी नहीं होगा कि स्केर क्रो क्या होता है हम भी स्केर क्रो लाए है वो उदर रोड साइड में रखा है चलो इमली, अपना स्केर क्रो लेकर आती है जब ये वीर का मजाक उड़ाता है तो मुझी गुस्सा आता है, और जब मुझी गुस्सा आता है, तो मैं जादू करता हूँ यह कैसे हो सकता है, मैंने तो गुट्टे हुगाए थे, साप नहीं लौलीपॉप्स, साप नहीं है, लौलीपॉप्स है, मेरेखेतों में लौलीपॉप में माहान हूँ सर्वक शक्तिमान हूँ मियां बॉस बक्डी मॉस मॉस बक्डी मॉस मॉस बक्डी यह बक्डी नहीं है और मैं मॉस नहीं मैं हूँ बॉस और यह है मक्री दे जाइंट स्पाइडर रोबॉत तुम इसमें पैट के वील के उपर स्पाइडर विप फेंके उसे उसमें लपेट के जमीन पे घसीटते हुए यहां लेकर लाना म्यां बॉस यह जीनियस यह सुपर दूपर जीनियस यह यह भी बॉस यह जीनियस थे शेकर बॉस यह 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 अवञी एंव यह्यार। नवञीज था सिरौ joking वर्ण दॉजज़ वर्ण वर्ण अवञीज़ वर्ण यजज़ प्रॉत ग्राल यह दिन यह फ्रॉत धो वर्ण वर्ण तिम्बक्टू से चाफकरू। सुरी बसुरी। वो देखो इतनी बड़ी स्पाइडर। बजय बाग औरे प्रूप ए्रभ भुल रुब स्कूण मुझड़ औरे बार मुझड़ दिया हो नजया हो कर दो नेहे हो ने जया हो suffering इसका मतलब है अनाइडिफाइड प्लाइग अबजेक्ट जब दूसरी प्लानेट के लोग किसी फेस शिप में आते हैं तो उनकी फेसशिप को हम यू एफो कहते हैं रोबो बॉई सूट आन रोबो बॉई सूट आन वह देखो नग रहा है चलो देखते हैं चलो देखते हैं चलो यहां रहना हम तुम्हें वापस लेने आएंगे वह देखो चूटासा एलियन चलो पकरते हैं उसे आगेोड मेरें le è अना सब्सक्रार उसे चहोर दो जोब बॉबऑवי देखो मै ने एलियन पकडा है एलियनligen कितना क्यूट है मैं इस को दुनिया बर में दिखा कि फेमस हो जाओंगा मैंने कहा उसे छोड़ दो, उसे जाने दो, अगर कोई खतरनाग जानवर तुम्हें पकड़ ले तो तुम्हें कैसा लगेगा? मुझे बहुत अच्छा लगेगा, now will you please excuse me, मुझे बहुत काम है, तुम जाओ समात सिवा करो अच्छा, अगर कोई जानवर उसे पकड़े गात तो उसे अच्छा लगेगा इमली आज चुलबुल का बर्थ दे है और उसे याद ही नहीं है, चलो उसे सर्प्राइस पाठी देते हैं ये स्वीर, चुलबुल भी सर्प्राइस पाठी दे के खुश हो जाएगा ये दोनों बात करते करते अचानक चुप क्यों हो गए और च्छत पे क्यों चले गए मेरा डॉंकी सेंस कह रहा है कि ये मुझ से कुछ तो चुपा रहे है क्या हुआ चुलबुल कुछ नहीं कुछ नहीं तुम लोग तुम लोग बाते करो और मैं सुनूंगा कि तुम क्या बाते कर रहे हो इमली लगता है उसे शक हो गया है कि हम कुछ छुपा रहे हैं चलो यहां से भाग चलते हैं पहले तो शक था लेकिन अब तो पक का यकीन हो गया है वो मुझ से कुछ तो छुपा रहे हैं जिन्टू भीद इमली मुझ से कुछ छुपा रहे हैं मुझे एसी सुनने की शक्ति दो कि मैं दूर-दूर की बाते सुन सकूं मेरे सुनने की शक्ति सो गुना बढ़ा दो ने ने ने, हजार गुना बड़ा दो, मैं यही खड़े-खड़े सब सुनूंगा, वो क्या बात कर रहे हैं? ओके छुलबुल, अग्रम, बग्रम, आलम, फालम, इक्रम, तिक्रम, दम-दमा-दम बस करो, बस करो, जादू आपस ले लो, जादू आपस ले लो, मेरे कान के पर्दे फटे जा रहे हैं अरे इतनी सारी आवाजों में वीर और इमली की आवाज कहां दब गई पता ही नहीं चल रहा है जिन्टू, कोई ऐसा तरीका बताओ कि मैं सिर्फ इमली और वीर की ही बात सुन सकूँ और उनको पता भी ना चले ये लो, ये है इन्विजिबल शॉल, इसको और लोगे तो वीर तुमको देख नहीं पाएगा तुम उनके पास ही बैट के पूरी बात सुन सकते हो ओ, थैंक यू जिन्टू मैंने केक और स्वीट्स का ओडर कर दिया है चल्बूल के लिए खास तोर से कारेट फ्लीवर का केक बनवाया है वाव, कारेट फ्लीवर, चल्बूल तो बहुत खुश हो जाएगा अब बात करो, कितना करना है करो, सब सुन लूँगा मैं यहाँ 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 यह चुल्बूल कहां से चिल्ला रहा है वीर, मैं भी इस कॉंबिडिशन में हिस्सा लोँगा देखना मैं सब से ज्यादा दूद पी कर फर्स्ट आऊँगा नहीं चिंटू, तुमें इक जेन हो, तुम जादू से जीच जाओगे कोई नॉर्मल बच्चा तुम से मुकाबला कैसे का अगा कर सकता है, तुम मुझे किसी भी कॉंपिडिशन में हिस्सा ले लेने देते भाईयों बहनों, हमारा नाम है कुरोधि पहलवान हमरे डेरी में इक कंपेटीशन यहले रखा गवा है कि बच्चों को दूद पिये की आदत पड़ जाए जोन बच्चा सबसे जादा दूद पियेगा, वह फर्स्ट आएगा चलो भाई, चलो, मुकावला सुरू करता हूँ इनी मुझे तो मुझे जिंदू लगता है, तो भी इपना सारा दूद नहीं पिसता बस बस बिटूआ, हमार सब दूद खतम है गवा, हम तुमका फर्स्ट प्राइज एक मिनिट सार, ये कॉम्पिटिशन फूर्साद गंज के बच्चों के लिए है फर्स्ट प्राइज बंटी को मिलना चाहिए, क्योंकि ये लड़का फूर्साद गंज का नहीं है मेरा नाम पिंटू है, मैं फर्स्ट आया हूँ, मैं फर्स्ट आया हूँ देखा भाई, कहाई कि पिंटू जो उना फूर्साद गंज का नाहीं है इसे इस कम्पिटीशन में फर्स्ट प्राइज नहीं दिया जा सकता फिर भी हम इसे एक प्राइज तो दे ही देंगे ये ट्राफी है, ये बचवा पिंटू के लिए और ये कम्पिटीशन में फर्स्ट आया है बंटी ये, मैं जीत गया, मैं जीत गया अभी अभी सुत्रों से पता चला है कि फुर्सत गंज में रोज हर तबेले से भैसे चोरी हो रही है पोलिस की काफी कोशिशों के बाद भी चोर पकड़ा नहीं गया है अब सिर्फ न्यू डेरी में ही भैसे बची है क्योंकि उसकी सुरक्षा बहुत सारे पहलवान कर रहे है लोगों ने रोगो बॉई से अपील की है कि इस चोर को पकड़े रोगो बॉई, अगर तुम ये न्यूज देख रहे हो, तो प्लीज है दादाजी हमें उस चोर को बकड़ना होगा लेकिन कैसे जिन्टू है ना, दूज से भरा हुआ पूरी डेरी इसे कहो जादू से भैस बनके खड़े हो जाए, जब चोर इसे ले जाएंगे जानते हो टिमबक्टू, इस हीटिंग एजट में 2000 दिग्री सेंटी ग्रेट टक टेंपरेचर बढ़ा सकता हूँ मैं समझ गया, फुर्सद गंज का टेंपरेचर बढ़ा के आप एसी और कूलर बेचना चाहते हैं लेकिन बहुस बहुस मैं आईस क्रीम बेचूंगा मुझे आईस क्रीम बहुत अग्रेचर शड़न्यू कद्दू के अचाहत मैं इसे फुर्सद गंज के पीछे जो वालकेनो है उसके अंदर और नीचे लगा तूंगा जाला मुखी फटने के लिए ग्यारा सो डिग्री सेंटीग्रेट टेंपरेचर ही काफी है मैं इसे दो हजार डिग्री सेंटीग्रेट तक बढ़ातूंगा और फिर पूरा फुर्सत गंज जाला मुखी के लावे में बढ़के खत्म हो जाएगा और उसके साथ वेर भी खत्म हो जाएगा मेआव! You're a genius boss, super-duper genius! She is right Boss, she is right! ये देजमाल, ये हो वालकेनो जो पुरसत गंच के पीछ है. ये तनल, तुम इस टनल में जा के जाए वालकेनो के नीचे वो इंस्ट्रॉमेंट रख दे रहा? Boss, यहां करमी बहुत बढ़ रही है. लगता है हमारा एसी खराब हो गया है। एसी नहीं खराब हुआ बॉस। हमारी डेन भी एक वालकेनू के अंदर है। अगर हमारा वालकेनू फटा तो ये इंस्टूमेंट एक दम परफेक्ट है। ये सोच के मैंने वो हीटिंग गैजट आन कर दिया है वो। कर दिया तुमने। कुम्बक्टूू। वो हीटिंग गैजट। वालकेनों के निचे रखके ओन किया कि नहीं। ओन कर दिया है बॉस। आप तो जानते ही हैं। मैं कभी गलती नहीं करता। अब मेरी बारी है। पूरे फुरसत गंच को एक अजीब बीमारी ने घेर लिया है। किसी को समझ में नहीं आ रहा है कि ये कैसी बीमारी है। डॉक्टर्स भी परेशान हैं और साइंटिस्ट इस पे रिसेर्च कर रहे हैं। ताता जी कल से मेरी आख बंद नहीं हुई। मैं सो नहीं पाया और बंटी का मूँ बंद नहीं हुआ। कभी मच्छर, कभी मक्षी बार-बार घुस रहे है। डॉक्टर को समझ में नहीं आ रहा क्या बीमारी है। यह देखे, पापा का हाथ कैसा टेड़ा हो गया है। पूरे शहर में ऐसा ही कुछ न कुछ सब को हुआ है। हम भी अभी टीवी में यही नियूज देख रहे थे। मैं पता करने की कोशिश करता हूँ कि यह क्या बिमारी है। यह बिमारी आज से सौ साल पहले मत्य सागर के कालू का दीप पे होती थी। तो फिर यह यहां कैसे आ गई। किसी माइग्रेटरी बर्ड के साथ आ गई होगी। जब बर्ड्स एक शहर से दूसरे शहर उड़कर जाते हैं, तो उनके पंजों में कई जर्म्स बैक्टेरिया साथ आ जाते हैं। उन गाववलों ने इसका इलाज कैसे किया। वहां के एक लोकल डॉक्टर ने इसका इलाज ढूडा। और वो इलाज इस फूल में है। इस फूल की पत्ती को खाने से या इसका रस निकाल के पीने से ये बिमारी दूर हो सकती है। दादा जी लेकनी ये तो सौ साल पहले की बात है। अब पता नहीं ये फूल वहां होगा की नहीं। ये तो जाके ही देखना होगा। वीर तुम लोग स्पेस शिप से चले जाओ। अपना ध्यान लखना। दादा जी में उड़ने वाले पंक भी ले जाता हूँ। क्या पता कभी बिना स्पेस शिप के चुलबुल को भी उड़ने की जरूरत पड़ जाए। तुम ठीक कहते हो वीर, पूरी तयारी के साथ जाओ। वाव। कितना सुन्दर आइलेंड है। यहां के पंची भी कितने सुन्दर है। साब सुन्दर है। यह क्या हो रहा है। वीर, बुलुक आगे। चलो भागो। रुको, पहले मैं बात करता हूँ। वो सत्ता है बात करने से वो दोस्त बन जाए। हम यहां दोस्ती करने आए हैं। हमें आपकी मदद चाहिए। हुला हुला तीरु भाला तीरु भाला हुला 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 तीरु भाला हुला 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 अपर्ट था ए्टबस चाही मैं 10 क Karl